Welcome to Elite Study YouTube channel. Dear students, mission HP secretariat clerk के पार्ट नंबर फोर में मैं आप सभी स्टूडेंट्स का पुनः स्वागत करता हूं। आज की शुरुआत करेंगे एक अच्छे से विचार से। हम लोग अच्छी किताबें और अच्छे लोग तुरंत समझ में नहीं आते, उन्हें पढ़ना पड़ता है। आप लोगों ने बहुत से यूट्यूब चैनल्स देखे होंगे, उनके ऊपर भी देखिएगा कहाँ पे आपको कितनी बेहतर अध्ययन सामग्री मिल रही है और उसी के आधार पे आप उनका चयन करें। आइए शुरुआत करते हैं आज के अपने लेक्चर की। मौलिक अधिकारों को किसका संरक्षण प्राप्त होता है? जो फंडामेंटल राइट्स है उनको किसका संरक्षण प्राप्त होता है? तो वो होता है न्यायपालिका का। मौलिक अधिकारों का वर्णन की बात करें तो भारतीय संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद 12 से 35 तक हमें क्या दिया गया? फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं। देखिए ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा जाता है कि जो मूल संविधान था उसमें कितने मौलिक अधिकार दिए गए थे, तो इसका उत्तर रहता है जो मूल संविधान था उसमें सात तरह के मौलिक अधिकार दिए गए थे, लेकिन वर्तमान में जो भारतीय संविधान में कितने मूल अधिकार विद्यमान है तो वो है छः। अब देखिए जो सातवां है वो कहाँ गया? फोर्टी फोर्थ चौतालीसवें संविधान संशोधन 1979 में संपत्ति के अधिकार को, जिसका वर्णन कहाँ पे था, अनुच्छेद इकतीस तथा नाइनटीन एफ में था, को मौलिक अधिकार की सूची से हटाकर अब किसमें डाल दिया गया है? अनुच्छेद तीन थ्री हंड्रेड ए के अंतर्गत इसको कानूनी अधिकार बना दिया गया है। तो एट प्रेजेंट यदि बात करें तो हमारे मौलिक अधिकार कितने हैं? छह है। संविधान की कौन सी धारा प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? तो भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद सिक्स नाइनटीन है जिसके अंदर आपको विभिन्न तरह की स्वतंत्रताएं भी दी गई है, तो इसी के अंतर्गत क्या माना जाता है, जो प्रेस की स्वतंत्रता है उसको भी सम्मिलित कर दिया गया है। संविधान में प्रेस या मीडिया की स्वतंत्रता का कहीं भी कोई सीधा उल्लेख नहीं किया गया है, लेकिन अनुच्छेद 19 में दिए गए स्वतंत्रता के मूल अधिकार को प्रेस की स्वतंत्रता के समकक्ष माना गया है। और भी आपने याद रखना है, अनुच्छेद 19 में क्या किया गया, छह तरह की हमें स्वतंत्रताएं भी दी गई है। भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? तो भारत का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है उसको बोला जाता है भारत रत्न। भारत रत्न भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जिसे कला, साहित्य, विज्ञान, खेल के क्षेत्र में असाधारण योगदान के लिए भारत सरकार की ओर से प्रदान किया जाता है। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहां पर हुआ था? तो भारतीय राष्ट्रीय जो आईएनसी है उसका प्रथम अधिवेशन हुआ था बंबई में। कब हुआ था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 में की गई थी, जिसका पहला अधिवेशन मुंबई में कलकत्ता हाईकोर्ट के बैरिस्टर व्योमेशचंद्र बनर्जी की अध्यक्षता में हुआ था। ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा जाता है कि कांग्रेस के प्रथम जो उसके अध्यक्ष थे वो कौन थे, तो उनका नाम क्या था? डब्ल्यू सी बनर्जी भी लिखा होता है।
2 अक्टूबर 1959 को किस राज्य ने सर्वप्रथम पंचायती राज पद्धति को अपनाया था? बहुत ही अति महत्वपूर्ण और बहुचर्चित प्रश्न है। तो सबसे पहले जो भारत में पंचायती राज की व्यवस्था को अडॉप्ट किया गया था, किया गया था राजस्थान में। तो संविधान के अनुच्छेद 40 में राज्यों को पंचायतों के गठन का निर्देश दिया गया है। उन्नीस सौ तिरानवे में संविधान में तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन करके पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई। देखिए, दो बातें याद रखनी है। भारतीय संविधान में जो पंचायतों का वर्णन किया गया है, वो जो राज्य नीति के निर्देशित सिद्धांत है उनके अनुच्छेद 40 में इसका किया गया है। उसके बाद जो सेकंड सबसे महत्वपूर्ण चीज इसमें आती है रखना है आपने, तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन। इसमें क्या किया गया था, जो पंचायतें हैं उनका स्ट्रक्चर ही चेंज हुआ, उनकी रूपरेखा ही चेंज हो गई थी, तो उनको संवैधानिक दर्जा दिया गया था। संविधान में भाग 9 को पुनः जोड़कर तथा इस भाग में 16 नए अनुच्छेदों 243 से 243 <clears throat> न तक और संविधान के 11वीं अनुसूची जोड़कर पंचायत के गठन, पंचायत के सदस्यों के चुनाव, सदस्यों के लिए आरक्षण तथा पंचायत के कार्यों के संबंध में व्यापक प्रावधान किए गए हैं। देखिए, इतना महत्वपूर्ण संवैधानिक संशोधन किया गया तिहत्तरवां। और जो चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन है वो भी आपको बता देते हैं, वो हमारे जो नगर निकाय हैं उनसे संबंधित है, उन्हें भी संवैधानिक दर्जा दिया गया था सेवेंटी फोर्थ में। संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? <clears throat> तो भारतीय जो संविधान को निर्माण करने के लिए जो संविधान सभा बनी थी उसके जो प्रथम अध्यक्ष थे वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, और अब यदि प्रारूप समिति के अध्यक्ष की बात करें कौन थे जो ड्राफ्टिंग स्वरूप तैयार करना था, तो उसके अध्यक्ष बनाया गया था बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी को। <clears throat> जुलाई 1946 को जब संविधान सभा को भारत के संविधान के गठन की जिम्मेदारी सौंपी गई, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया। आजादी के ढाई साल बाद 26 जनवरी 1950 को स्वतंत्र भारत का संविधान लागू किया गया और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत के प्रथम राष्ट्रपति के रूप में चुना गया। राष्ट्रपति के रूप में 12 साल के कार्यकाल के बाद देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को बिहार के सीवान जिले के जीरादेई गांव में हुआ था। डियर स्टूडेंट्स, यदि आप लोग अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं तो इससे बेस्ट I think आपको स्टडी मटेरियल कहीं भी उपलब्ध नहीं होगा। देखिए कैसे मैं कंक्लूड करता हूं इसको। संविधान सभा कब बनी? 1946 में बनी। उसके अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। भारत के पहले राष्ट्रपति कौन बने थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बने थे। वो किस भारत के किस राज्य से संबंध रखते थे? बिहार से रखते थे। कई बार उनका जन्म स्थान भी पूछा जाता है, जिला पूछ, जिला कौन सा था? सिवान। उनका गांव का नाम क्या था? जीरादेई। उन्हें किस सम्मान से सम्मानित किया गया? भारत रत्न से सम्मानित किया गया। और भारत का संविधान कब लागू हुआ? 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। कितने वर्षों तक के अपने राष्ट्रपति के कार्यकाल पे रहे? तो 12 वर्षों तक के राष्ट्रपति भारत के बने रहे।
<clears throat> और इसके साथ एक और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न निकलता है इसमें से, ऐसे कौन से राष्ट्रपति है जिन्होंने दो टेन्योर्स अपने कंप्लीट किए थे, वो काफी लंबे समय तक राष्ट्रपति रहे, तो उनका नाम भी क्या है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है। क्लियर। मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? तो मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी वर्ष 1906 में। आ, मुस्लिम नेताओं ने ढाका के नवाब सलीमुल्लाह के नेतृत्व में 30 दिसंबर 1906 ईस्वी को ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना की। सलीमुल्लाह खान मुस्लिम लीग के संस्थापक व अध्यक्ष थे। प्रश्न नंबर वन स्टैटिक जीके का है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? 1906 में हुई। <clears throat> मुस्लिम लीग की जो स्थापना का अधिवेशन था वो कहाँ पे बुलाया गया था? ढाका में बुलाया गया था। उसके संस्थापक और प्रथम अध्यक्ष कौन थे? उनका नाम था सलीमुल्लाह खान। इस तरह से एक प्रश्न के साथ में पांच प्रश्न और जुड़े हुए हैं। राष्ट्रीय योजना समिति के अध्यक्ष पद पर नियुक्त होने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो इनका नाम था जवाहरलाल नेहरू। राष्ट्रीय योजना समिति के अध्यक्ष पद पर नियुक्त होने वाले पहले व्यक्ति जवाहरलाल नेहरू थे। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे और स्वतंत्रता के पूर्व और पश्चात की भारतीय राजनीति में केंद्रीय व्यक्तित्व थे। महात्मा गांधी के संरक्षण में वे भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के सर्वोच्च नेता के रूप में उभरे थे। आपको ज्ञात भी होगा भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे वो कौन बने थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू बने थे। वर्ष 2009 में लोकसभा के अध्यक्ष कौन थी? तो वर्ष 2009 में यूपीए की सरकार थी और लोकसभा की अध्यक्ष कौन थी? श्रीमती मीरा कुमार थी और प्रधानमंत्री श्री मनमोहन सिंह जी थे। लोकसभा अध्यक्ष भारतीय संसद के निम्न सदन लोकसभा का सभापति तथा अधिष्ठाता होता है। आपको पता होगा भारतीय संसद के दो सदन हैं, लोकसभा और राज्यसभा। राज्यसभा उच्च सदन है, लोकसभा निम्न सदन है। तो जो निम्न सदन है लोकसभा है, उसका जो सभापति होता है उसे क्या बोला जाता है? भारतीय लोकसभा का अध्यक्ष भी बोला जाता है। वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष श्रीमती सुमित्रा महाजन है, जो कि अपनी पूर्वाधिकारी मीरा कुमारी के बाद इस पद की दूसरी महिला अधिकारी है। प्रश्न आप लोगों के लिए, भारतीय लोकसभा में प्रथम महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? यह आपने मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है, ठीक है। अगला प्रश्न, पंचों के कार्यकाल की अवधि कितनी है? पांच बरस है। ग्राम पंचायत एवं पंचायत समिति की तरह ही जिला परिषद का कार्यकाल भी इसकी पहली बैठक से पांच वर्ष का होता है। देखिए एक चीज आपने याद रखनी है, जिस दिन चुनाव होते हैं उससे काउंट नहीं होता है, जब पहली उनकी बैठक होती है तभी से वो कार्यकाल उनका काउंट किया जाता है। राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है? देखिए राज्यसभा में कौन होता है? उपराष्ट्रपति होता है, कोई अलग से इनका अध्यक्ष नहीं होता है। उपराष्ट्रपति को क्या माना जाता है? राज्यसभा का अध्यक्ष भी नियुक्त किया जाता है। लेकिन लोकसभा में ऐसा नहीं होता है। जो लोकसभा में बहुमत जिस दल को होता है उसका नेता होता है, वो क्या बन जाता है? प्रधानमंत्री बना जाता है और बाकी सदस्य अपने में से ही अपने लिए एक अध्यक्ष का चुनाव करते हैं।
राज्यसभा की अध्यक्षता देश के उपराष्ट्रपति करते हैं। वर्तमान में कौन है? वेंकैया नायडू उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के अध्यक्ष है। उपराष्ट्रपति का लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य मिलकर चुनाव करते हैं, अध्यक्ष ही सभापति होता है। क्लियर। किस संविधान संशोधन द्वारा आम चुनावों में मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? देखिए इस प्रश्न को याद रखने का आपको टिप्स देता हूं, आपने हमेशा अपने दिमाग में बैठा के रखना है कि जब मैं 18 वर्ष का हुआ था तो मुझे मतदान करने का अधिकार मिला था, मैं अपने पसंद, पसंदीदा उम्मीदवार को चुनने का अधिकारी बना था। तो ये कब से शक्ति मिली थी, कब से आपको ये अधिकार दिया गया था? तो 61 जो संवैधानिक संशोधन हुआ था 1989 में, तब से क्या किया गया था, जो मतदान करने की आयु से इक्कीस वर्ष से कम करके कितना कर दिया गया था, 18 वर्ष कर दिया गया। अपने आप से जिस प्रश्न को जोड़ेंगे ज्यादा समय तक आप उसको अच्छे से याद रख सकते हैं। संसद के दोनों सत्रों के बीच कितने समय से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए? तो 6 महीने से अधिक का अंतराल उसमें नहीं होना चाहिए। शेरशाह का मकबरा कहां पर है? शेरशाह का मकबरा है सासाराम। अब सासाराम कहां पे पड़ता है? सासाराम एक जगह है, भारत प्रांत के बिहार राज्य का एक शहर है। शेरशाह ने अपने मकबरे का निर्माण स्वयं किया था। हड़प्पाकालीन सभ्यता मानव इतिहास के किस युग से संबंधित है? डियर बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, पता नहीं मैं किसको 5-6 एग्जाम्स में तो देख चुका हूँ। सेट के पेपर में भी ये प्रश्न पूछा गया था, जो हड़प्पाकालीन सभ्यता है वो किस युग से, किस युग से संबंधित थी। देखिए यहाँ पे तो बहुत सिंपल सा प्रश्न लग रहा है आपको, सारे प्रश्न बहुत सिंपल लग रहे होंगे कि सर ये तो कुछ भी नहीं है, बहुत सिंपल पेपर है, हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, जो पढ़ने वाले विद्यार्थी है। लेकिन डियर स्टूडेंट्स जब वहाँ पे हम कंपटीशन के एग्जाम में पढ़ते हैं, ऑप्शन इतने सिमिलर होती है कि हम उनका चुनाव भी नहीं कर पाते। जब इस प्रश्न को फेस किया था मैंने कम दस बच्चों से पूछा था, आ, सेट के पेपर की बात है, इसमें ऑप्शन थी कांस्य, लोहा, दो ऑप्शन है और फिर बच्चे इतने कंफ्यूज थे कांस्य और लोहा में, क्योंकि दोनों की वहां पे उस टाइम पे यूज किया गया था I think. तो फिर इस तरह की कंफ्यूजन से बचने के लिए आपको अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए थोड़ी सी सजगता दिखानी होगी। तो बात करते हैं हड़प्पाकालीन सभ्यता मानव इतिहास के किस युग से संबंधित है? कांस्य युग से संबंधित है। कांस्य युग उस काल को कहते हैं जिसमें मनुष्य ने तांबे तथा मिश्र धातु कांस्य का इस्तेमाल किया था। इतिहास में यह युग पाषाण युग तथा लौह युग के बीच में पड़ता है। देखिए कितनी महत्वपूर्ण थिंग्स यहाँ पे बताई जा रही है। पाषाण युग तथा लौह युग के बीच में किसका युग था? कांस्य युग का था। I think अब तो आप कभी नहीं भूलेंगे इस प्रश्न। किस मुगल शासक ने जजिया नामक कर पुनः लगाया? तो इनका नाम था औरंगजेब। जजिया कर सर्वप्रथम मोहम्मद बिन कासिम ने लगाया था तथा समाप्ति किसने की थी इसकी? मोहम्मद शाह रंगीला ने इसकी समाप्ति की थी। मुगल काल में किस देश के व्यापारी सबसे पहले भारत में आए? तो पुर्तगाल के व्यापारी सबसे पहले भारत में आए थे। दीने इलाही धर्म की स्थापना किसने की थी? इसकी स्थापना की थी अकबर ने। <clears throat> दीने दलाही पंद्रह ईस्वी में मुगल सम्राट अकबर द्वारा समरूप धर्म था। अकबर ने दीने इलाही धर्म की स्थापना की थी। तो दीने इलाही धर्म को आपने किसके साथ जोड़ देना है? अकबर के साथ जोड़ देना है। शिवाजी के राज्य की आय का प्रमुख साधन क्या था? तो उनकी आय का जो प्रमुख साधन था वो था भूमि कर। लेकिन उन्होंने क्या किया था? शिवाजी ने भूमि के ठेके पर देने की प्रथा छोड़कर भूमि की पैदाइश के आधार पर उत्पादन का अनुमान लगाया जाता था तथा किसान किसानों से लगान निर्धारित होता था। केंद्रीय अधिकारी द्वारा राजस्व एकत्र किया जाता था। 16 अप्रैल अठारह ईस्वी को भारत में सर्वप्रथम रेलगाड़ी कौन से नगरों के बीच प्रारंभ हुई थी? तो ये चली थी मुंबई से थाना के बीच में। कब चली थी भाई? अठारह ईस्वी में चली थी। पहली लोकल ट्रेन मुंबई से थाने के बीच अठारह में चली थी। इस चार बोगी की ट्रेन को तीन इंजन खींच रहे थे, जिनका नाम था सुल्तान, सिंध और साहिब। <clears throat> तथा ट्रेन ने 33 किलोमीटर का सफर तय किया था। डियर स्टूडेंट्स, हमारे क्लर्क की डिस्कशन हो रही है इस यूट्यूब चैनल पे, परंतु प्रश्न हमारे बहुत से एग्जामों के साथ में जुड़े हुए क्लर्क टू एचएस के बीच में आप देखेंगे इस तरह के प्रश्न वहां पे आपको देखने को मिलते हैं। तो ध्यान से सुनिएगा, ये मत मानिएगा कि क्लर्क का क्वेश्चन पेपर है मेरे काम का नहीं है। बहुत सी चीजें आप इसमें सीख सकते हो। कश्मीर में निशांत और शालीमार बागों को किस मुगल सम्राट ने बनवाया था? तो उनका नाम था जहांगीर। ऑपरेशन ब्लू स्टार कहाँ हुआ था? तो ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ था अमृतसर, पंजाब में। ऑपरेशन ब्लू स्टार भारतीय सेना द्वारा 3 से 6 जून उन्नीस सौ चौरासी को अमृतसर पंजाब भारत स्थित हर हरिमंदिर साहिब परिसर को खालिस्तान समर्थक जनरल सिंह भिंडरावाले और उनके समर्थकों से मुक्त कराने के लिए चलाया गया था। गायत्री मंत्र का उल्लेख सर्वप्रथम कहां पर मिलता है? तो ये मिलता है ऋग्वेद में। गायत्री मंत्र ऋग्वेद के तीसरे मंडल में है। इसमें कुल 62 सूक्त है जो इंद्रदेव और अग्निदेव को समर्पित है। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में इतना ही। थोड़ा जल्दी जल्दी आप लोगों को इसलिए पढ़ा रहा हूं क्योंकि आपके एग्जाम की डेट हो चुकी है अनाउंस, और जल्दी से आपका काफ़ी ज़्यादा सिलेबस मुझे यूट्यूब चैनल पे आपसे कवर करवाना है। जो सिलेबस कवर नहीं हो पाएगा उनको हमने हार्ड कॉपी में आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की गई है। हमारी अर्धवार्षिक विशेषांक है जिसमें आपको छः महीने के करंट अफेयर्स मिलेंगे और भी बहुत महत्वपूर्ण जानकारी पूरे हिमाचल प्रदेश की आपको इस वार्षिक विशेषांक में मिलेगी। उसके साथ में हमारा यूट्यूब चैनल अपनी दो पत्रिकाओं का प्रकाशन कर रहा है जिसमें आपको मिलेगी अगस्त महीने की और सितंबर महीने की। इसके साथ में हमारे 35 लेखों का संग्रह बदल रहा है मेरा देश तथा प्रदेश भी उपलब्ध है। इसके अलावा भी बहुत सी उच्च उत्कृष्ट अध्ययन सामग्री हमारे इस यूट्यूब चैनल की टीम द्वारा तैयार की जाएगी, वो भी आपको पहुंचा दी जाएगी। यदि आप इन बुक्स को लेना चाहते हो तो आपको जाना पड़ेगा www.sunyafoundation.com, यहाँ पे आप ऑनलाइन इनके ऑर्डर्स कर सकते हो। Thank you very very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.